तो आज ना हम बिल्कुल बाज़ार जैसा वेज कबाब रोल बनाकर तैयार करेंगे। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है और एंड तक वीडियो को ज़रूर से देखिएगा। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है, बच्चों के लंच बॉक्स में हो, लंच में हो, ब्रेकफास्ट में हो, कभी भी बनाकर खा सकते हैं। तो ज़रूर देखिएगा इस पूरी वीडियो को। तो चलिए आइए देखते हैं इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट हमने यूज़ किया है। Hello everyone, welcome back to my channel Priya loves kitchen. तो यहाँ पे मैंने दो कप, ये मेजरिंग कप है, आप कोई भी कटोरा घर का ले सकते हैं। तो उसे मैंने दो कटोरा, दो कप मैंने मैदा लिया है। आधा मैदा आधा आटा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं पूरा रेस्टोरेंट स्टाइल बना रही हूँ, इसलिए मैंने मैदा का इस्तेमाल किया है। और पूरे आटे से भी बनाकर तैयार कर सकते हो। उसके बाद मैंने इसमें डाला था आधा छोटा चम्मच नमक और एक छोटा चम्मच मैंने चीनी डाला। थोड़ा सा पानी डाल के सारी चीज़ों को घोल लिया और उसके बाद ना इसको हम मिला लेंगे सारी चीज़ों को मैदे के साथ। अभी ऊपर से और पानी हम लोग नहीं डाल रहे, तो जितना पानी मैंने घोलने के लिए चीनी को डाला था बस उतना ही से मैंने ये अभी इसको मिला लिया। उसके बाद हम इसमें तीन बड़ा चम्मच तेल डालेंगे और इसे भी ना अच्छे से मोइन जैसा मिक्स कर लेंगे आटे के साथ। और उसके बाद ना थोड़ा थोड़ा करके अच्छे से मसलते हुए इसका एकदम सॉफ्ट डो बनाकर हम तैयार करेंगे। तो थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी डालेंगे और बिल्कुल इस तरह से मसलते हुए लचीला आटा बिल्कुल सॉफ्ट सा डो बनाकर इसका हम तैयार कर लेंगे। तो पानी की क्वांटिटी थोड़ा थोड़ा करके डालें, एक बार में ज़्यादा पानी ना डालें। तो बिल्कुल सॉफ्ट सा डो हमारा तैयार हो गया, इसे कवर करके साइड में रख देंगे और अब हम हमारी स्टफिंग की तैयारी करेंगे। तो यहाँ पे एक पैन में मैंने पानी ले लिया और यहाँ पे मैं सोया बीन्स ले रही हूँ। आपके पास अगर ग्रैनुअल्स है, वो जो पाउडर बुरादा आता है, वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ कप सोयाबीन लिया है और उसको ना बस आधे घंटे पानी में सोक करके रखना पड़ता है। उसके बाद आप उसको स्क्वीज़ करके पानी निकाल के इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ लाल मिर्च दो, छोटा इलायची एक, बड़ा इलायची और दो से तीन लौंग था और आठ से दस ब्लैक पेपर कॉर्न्स जो आता है ना, वो था। बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एक टेबलस्पून जीरा, सौंफ, सबको मैंने बारीक इस तरह से दरदरा पीस लिया है। उसके बाद जो हमने उबाल के रखा था सोयाबीन, उससे सारा पानी हाथों से हम निचोड़ते जाएँगे ताकि आ, सारा पानी निकल जाए और सारा जितना पानी निकल सके उतना हम निचोड़ते जाएँगे और इसको ना इस मिक्सर पॉट में डालते जाएँगे। ग्रैनुअल्स भी अगर रहेगा ना तो भी इसको हमें दरदरा ही पीसना है, पेस्ट हमें नहीं बनाना है। तो पानी का इस्तेमाल हम लोग इसमें बिल्कुल भी नहीं करेंगे। सोयाबीन्स में जो पानी है ना, बस उसी से हम इसे दरदरा पीसेंगे, पेस्ट नहीं बनाना है। तो सारा पानी निचोड़ते हुए सारा मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसका एक बारीक सा दरदरा पेस्ट बना के तैयार करेंगे। तो ये बन गया है, इसे हम ट्रांसफ़र कर देंगे एक बड़े से बोल में। और ग्रैनुअल्स भी अगर आप लेंगे ना तो उसे आधे घंटे गर्म पानी में सोख करके रखना पड़ता है, उसके बाद उसका पानी नहीं छोड़ के फिर आप ये बाकी का प्रोसेस करें। इसके बाद यहाँ पे डालेंगे एक बड़ा चम्मच भर के हम दही, ये फ्रेश दही है, लाल मिर्च का पाउडर एक बड़ा चम्मच, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, गरम मसाला आधा छोटा चम्मच, आमचूर का पाउडर है एक बड़ा चम्मच, इसकी जगह पे लेमन जूस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है एक मीडियम साइज़ का, प्याज है बारीक कटा हुआ, ढेर सारा कटा हुआ धनिया है बारीक, इसे हम मिक्स कर देंगे और अब हम इसमें बाइंडिंग के लिए डालेंगे थोड़ा सा नमक डाल दे रहे पहले और उसके बाद हम इसमें आधा छोटा चम्मच, उसके बाद हम इसमें बाइंडिंग के लिए बेसन और कॉर्नफ्लावर का इस्तेमाल करेंगे। तो बेसन यहाँ पे दो बड़ा चम्मच और कॉर्नफ्लावर तीन बड़ा चम्मच हम यहाँ पे डाल दें। और लगे कि उसके बाद थोड़ा सा गीला हो रहा है, अच्छे से बाइंड नहीं हो रहा है, टिक्की का शेप नहीं ले रहा है, तो थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर या बेसन जो आपको लगे डालना है वो आप डाल सकते हैं। तो सारी चीज़ों को पहले स्पून से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हाथ से ना हम अच्छे से इसको मिला लेंगे। तो ये हमारा रेडी हो गया है। इस तरह से देख सकते हैं कितने अच्छे से ये टिक्की का शेप ले रहा है। तो अब मैं एक पैन में थोड़ा सा तेल डाल देंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा तेल डाला है, बिल्कुल एक छोटा चम्मच। और उसके बाद ना जितना एक बार में जाएगा इस तरह से कबाब्स को हम शैलो फ्राई करेंगे। गोल गोल भी बना सकते हैं, उसे डीप फ्राई करना पड़ेगा, या आप पैन में भी बना सकते हैं। और यहाँ पे हम लोग शैलो फ्राई कर रहे हैं। ये ना कबाब बिल्कुल हार्ड नहीं होगा, सॉफ्ट ही रहता है। तो पलट देंगे, दोनों तरफ से बढ़िया सा कलर आ जाए। देखिए क्या बढ़िया सा कलर आ रहा है कबाब्स का। तो इसी तरह से दोनों से तरफ से ना उलट पुलट के हम बना लेंगे। तो ये हमारा कबाब्स रेडी हो गया है, पहला बैच, दूसरा बैच और बाकी सारा बचा हुआ भी ना हम इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये हमारा कबाब्स रेडी हो गया है। गोल गोल भी बनाएंगे ना तो भी बहुत आसान होता है वो, उसमें थोड़ा सा ज़्यादा तेल लगता है। अगर डीप फ्राई करेंगे अपने पैन में फिर थोड़ा कम ही तेल लगेगा। तो ये सारा कबाब्स हमारा रेडी हो गया है। अब ये जो आटा है ना, अच्छा खासा टाइम इसको हो गया है, इसको हम एक बार अच्छे से गूँथ लेंगे। एक बार अच्छे से गूँथ के इसे चिकना कर लेते हैं। तो बस इसका छोटा छोटा लोई, जितना बड़ा आपको रोटी बनाना है। बाहर में तो बहुत बड़ा बड़ा तवा रहता है तो उस हिसाब से घर में वो पॉसिबल नहीं है। तो जैसा हम रोटी बनाते हैं नॉर्मल, थोड़ा सा इसमें डस्ट कर लेंगे मैदा को इस तरह से, और उसके बाद ना इसको पतला पतला रोटी जैसा, बिल्कुल बहुत पतला होता है ये, तो उस हिसाब से हम इसे रोटी जैसा बेल लेंगे। तो जितना बड़ा आपको बनाना है उस हिसाब से आप लोई काट लें और उसके बाद इस तरह से इसको बेल लेंगे, बिल्कुल पतला पतला शीट्स। तो ये देख सकते हैं इसका थिकनेस। तो बस मैंने तवा गर्म होने के लिए रख दिया था और इसे ना मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही हम कुक करेंगे। तो एक तरफ़ से ये हल्का सा कुक हो जाए, बस दूसरी तरफ़ हम पलट देंगे और उसके बाद ना फिर इसको पलट कर हम थोड़ा सा तेल डालेंगे। बहुत ज़्यादा तेल इसको नहीं डालेंगे, बहुत ज़्यादा तेल डालने से भी ये कड़क हो जाएगा और फिर ना चुई हो जाएगा, ये खाते वक्त चिमड़ जैसा होता है ना वो हो जाएगा। तो हल्का सा तेल में ना इसको हम उलट पुलट के दोनों तरफ़ से अच्छे से कुक करेंगे, बिल्कुल हल्का सा तेल में और गर्मा गर्म इसको सर्व करेंगे। मतलब इसकी असेंबली जो है ना वो हम गर्मा गर्म ये रहे रोटी ना तभी हम करेंगे। तो बस एक एक बनाते जाए या फिर डबल हैंड किसी की मदद आप ले सकते हैं, कोई रोटी बनाए और आप असेंबल करें। तो बस वरना एक एक करके आप इसको बनाएँ और सर्व करें। तो दोनों तरफ़ से देख सकते हैं क्या बढ़िया सा कलर आ गया। तो ये हमारा फ़र्स्ट रोटी बन के तैयार हो गया है और बाकी सारा बचा हुआ भी हम इसी तरह से तैयार कर लेंगे। तो इसकी, इससे पहले हम थोड़ी सी चटनी बना लेते हैं। इंस्टेंट वाली चटनी बहुत ज़बरदस्त लगता है ये कबाब में। थोड़ा सा धनिया पत्ता, थोड़ा सा दही, लाल मिर्च, लहसुन का चार पाँच कली है, दो लहस लाल मिर्च है, ये चना है। इसकी जगह पे आप जो सेव आता है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, इसको बिल्कुल बारीक पीस लेंगे। थोड़ा सा पानी अगर चाहिए होगा तो एक दो चम्मच डाल के इस तरह का ये हरी चटनी बना लेंगे। बहुत स्वादिष्ट बनता है, इंस्टेंट चटनी है ये। अब हम असेंबली करेंगे। तो ये रोटी जो हमने बनाया था वो रख लिया है। कबाब्स को इस तरह हाथों से ही फैला लेंगे और मैंने हाथ अच्छे से वॉश कर लिया है और उसके बाद ये सारी असेंबली कर रहे हैं और इसको ना अच्छे से जो हरी चटनी हमने बना के रखी थी वो डाल देंगे और बिल्कुल इस तरह से लच्छा में कटा हुआ प्याज डाल देंगे और नीचे से पहले इस तरह से फोल्ड करेंगे वरना गिरने लगेगा तो ये अच्छे से पैक हो जाएगा इस तरह से। तो ये हमारा बन के तैयार हो गया है और दूसरा भी इसी तरह से असेंबली कर लेंगे और बाकी बचा हुआ भी इसी तरह से असेंबल कर लेंगे। तो ये हम चटनी डाल देंगे, प्याज डाल देंगे ढेर सारा। बहुत ही स्वादिष्ट हेल्दी वाली रेसिपी है। बड़े हो या बच्चे किसी को भी बहुत पसंद आएगा, पसंद से खाएँगे, अच्छे से खाएँगे तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चैनल पे न्यू है यूट्यूब पे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। फेसबुक से देख रहे हैं तो प्लीज़ फॉलो कीजिएगा। फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर से शेयर कीजिए। कमेंट करके मुझे बताइएगा रेसिपी कैसी लगी। Thanks for watching. Enjoy.